नास्ती लोभो समो व्याधी, नास्ती क्रोधा समो रुपू, नास्ती दारिद्र वत दुख्खम, नास्ती ज्यानात परमसुखम इसमें भी चार पद है, पहले में बताया गया है कि नास्ती लोब समो व्याधी, कहते हैं कि लोब के जमान कोई व्याधी नहीं है, कोई रोग नहीं है बच्चों यहाँ पर दो शब्द आते हैं एक शब्द है आधी और एक शब्द है व्याधी आधी का अर्थ होता है मांसिक रोग और व्याधी का अर्थ होता है शारिरिक रोग तो कहते हैं जब हमारे शारिरिक रोग होता है तो वो सबसे बुरी बात होती है और शारिरिक रोग होने पर हम कोई भी कारिय नहीं कर पाते हैं तो कहते हैं यदि लोब आपके अंदर आ गया तो वो एक शारिरिक रोग के समान है जिस प्रकार से रोग हमें दुख देता है उसी प्रकार से लोब लालच हमें आगे जाकर दुख ही देते हैं दूसरे पत्में कहते हैं कि नास्ती क्रोध है समोरुपू, क्रोध के समान, गुस्से के समान कोई शत्रू नहीं है, कहते हैं जो शत्रू होता है वो हमें दुख देता है, तकलीफ देता है और हमें पीडित करता है, किन्तु क्रोध है एक ऐसा शत्रू है, जो हमारे अंदर ही इस्तित होता है और जब हम क्रोध करते हैं तो वो हमें ही दुख देता है हमें ही परिशान करता है क्योंकि क्रोधित व्यक्ति स्वयम पहले परिशान होता है जिस प्रकार से कहते हैं अगनी पहले स्वयम जलती है तक पश्चा दूसरों को जलाती है उसी प्रकार से क्रोधित यक्ति अपनी हानी पहले करता है और उसके बाद फिर वो दूसरों की भी हानी करता है तीसरे पद में बताया है नास्ति दारिद्रवत दुख्खम यानि निर्धनता के समान कोई दुख नहीं है दर्धता के समान गरीबी के समान कोई दुख नहीं है क्योंकि बच्चों कहते ह ना कि सभी सुख के साधन हम धन से प्राप्त कर सकते हैं अधिकतर जितने भी सुख के साधन हैं वो हमें धन के माध्यम से प्राप्त होते हैं तो जब हमारे पास धन नहीं होता है तो हम कोई भी सुख के साधन नहीं जुटा पाते हैं रोटी कपड़ा मकान तक हम नहीं ले पा जाए तो ग्यान के समान कोई भी सुख नहीं है अब यह ऐसा क्यों कहा गया है यह इसलिए कहा गया है कि व्यक्ति चाहे किसी भी परिशानी में हो कितना भी गरीब हो कितना भी अक्षम हो लेकिन यदि उसे ग्यान हो गया है अगर उसने इस बात को समझ लिया है कि मैं अपनी इस इस्तिती से कैसे निकल सकता हूँ मैं क्या कर सकता हूँ एक सकारात्मक सोच लेकर जब वो चलता है और कोई न कोई रास्ता वो जरूर निकाल लेता है अपने दुख अपने तकलीफ में से बाहर निकलने का तो कहते हैं ज्यान सबसे बड़ा सुख होता है अब इस जो श्लोक है इसका हम अनुवाद कर लेते हैं नास्ति लोब समोव्यादी लोब के समान कोई रोग नहीं है नास्ति क्रोध समोरिपू क्रोध के समान कोई शत्रू नहीं है नास्ति दारिद्रवत दुख्खम गरीबी के समान कोई दुख नहीं है और नास्ति ज्यानात परम सुख्खम और ज्यान से बढ़कर कोई सुख नहीं है